हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है A R sons gift and printing hub में। और इस बार जो मैं वीडियो लेकर आया हूँ ये कप डिज़ाइनिंग पर लेकर आया हूँ। तो इस बार जो सॉफ्टवेयर मैं यूज़ करने वाला हूँ वो photoshop का सी एस सिक्स यूज़ करने वाला हूँ। इससे पहले जो मैंने बनाया था वीडियो वो सेवन पॉइंट जीरो पर बनाया था। तो सी एस सिक्स के लिए मेरे पास कमेंट आए थे कि कुछ मैजिक टूल यूज़ नहीं कर पाते हैं, तो इसमें कैसे यूज़ करना है तो वो मैं आज आपको बताऊँगा। तो सबसे पहले मैंने photoshop ओपन कर लिया, कंट्रोल एन करके न्यू विंडो ओपन कर लिया। इधर आपको अपना कप का डिज़ाइन डालना है। तो जो कप का डिज़ाइन होता है उसका विड्थ टू ज़ीरो नाइन और जो हाइट होती है वो नाइन्टी फोर एम एम होती है। रिजोल्यूशन आपको थ्री हंड्रेड ही रखना है। तो ये आपका कप का डिज़ाइन आ गया। अब इधर हमें क्या करना है, सबसे पहले बैकग्राउंड लगाना है। तो बैकग्राउंड के लिए हम जाएंगे गूगल पर। तो ये बैकग्राउंड मैंने ऑलरेडी खोल रखा है, कुछ नहीं करना है आपको। बैकग्राउंड के लिए मैंने ब्लर बैकग्राउंड पर क्लिक, गूगल पर सर्च करा था, जिससे कि ये सारे बैकग्राउंड्स मेरे सामने आ गए थे। तो मैंने ये रैंडम बैकग्राउंड उठा लिया है, इसको कॉपी करना है और इधर पेस्ट करना है। तो कॉपी पेस्ट कर दिया है मैंने। अब इसको photoshop में जो कप का डिज़ाइन है उसमें लेना है। कंट्रोल ई करके इसको हमने मिक्स कर दिया। अब हम लेंगे पेन टूल, क्योंकि हमें बनाना है डिज़ाइन। तो सबसे पहले तो हम ये मार्जिन ले लेते हैं कि कितना हमें मार्जिन रखना है। तो इधर इतना सही रहेगा। पेन टूल, पेन टूल से ये है कि एक यहाँ सेलेक्ट करा, ये राइट क्लिक मैंने क्लिक करा था, और इधर आपको क्या करना है, right click sorry left click जो है उस पर उसको दबाए रखना है और ऐसे स्ट्रेच करना है। तो आप देख सकते हैं ये ओवल शेप बन रहा है। तो इस एक इधर करना है और ये हमारा बन गया एक ओवल शेप। तो ये ओवल शेप आपको दिख रहा है, एक शेप ये हो गया। अब हम क्या करना है, हमें सेकंड डिज़ाइन भी चाहिए हमको। तो सेकंड डिज़ाइन के लिए क्या करेंगे, हम ये लेंगे ब्रश टूल। ब्रश टूल अब आप देख रहे हैं तो कुछ हो नहीं रहा है, तो इसके लिए बैकग्राउंड पे क्लिक कर देना है और इधर आपको न्यू लेयर सेलेक्ट करना है। न्यू लेयर सेलेक्ट करने के बाद आपको ये इस प्रकार से ये आप सोच जो ब्रश टूल आ रहा है ये मैंने राइट क्लिक करा। इधर आपको अपने अकॉर्डिंग कोई सा भी ब्रश साइज चूज़ कर लेना है जो आपको डिज़ाइन चाहिए और फिर उसको सिलेक्ट कर लेना है। तो मैं यही डिज़ाइन यूज़ कर रहा हूँ, आप कोई सा भी डिज़ाइन यूज़ कर सकते हैं। तो ये डिज़ाइन मैंने ले दिया है, इसको बड़ा कर देता हूँ। तो अभी ये देखने में इतना ज़्यादा खास नहीं लग रहा होगा, लेकिन जब हम इसमें फ़ोटो लगाएंगे तो लुक काफ़ी बेटर आएगा। और कुछ चीज़ें भी जो मैं आपको बताऊंगा, जैसे सी एस सिक्स में मैजिक टूल वर्क नहीं करता है, जो सेवन पॉइंट जीरो photoshop है उसमें तो मैजिक टूल वर्क करता है, लेकिन सी एस सिक्स में नहीं। तो वो भी मैं बताऊंगा, आप शॉर्टकट की के थ्रू इसमें चला सकते हैं। तो इधर आपको अपने जो फ़ोटोज़ वगैरह ऐड करने कप में वो लेने हैं। तो मैं अपने हर बार की तरह सैम्पल इमेजेस ही लूँगा।
तो सबसे पहले कंट्रोल ए करके हमें इसको पूरा सेलेक्ट करना है और कंट्रोल एक्स, तो ये हो गया कट। हमें अपनी डिज़ाइन पर जाना है। अब इधर क्या होता है, जैसे हम 7.0 में था तो मैजिक टूल यूज़ कर सकते थे, यहाँ ये आ रहा है कि magic wand because the target is fill layer है, मतलब ये फिल लेयर नहीं है अभी। तो कुछ नहीं करना है, इधर कंट्रोल वी कर देना है। तो जो आपका ये फोटो है इसको हमें इसके अंदर ले जाना है, तो फोटो को इसके ऊपर ले गए। इधर आप देख सकते हैं शेप के ऊपर है, आपको करना है कंट्रोल ऑल्ट जी। तो ये देखिए ये फोटो आपका इसके अंदर आ गया है। तो कंट्रोल ऑल्ट जी ये शॉर्टकट की है, इससे क्या है हमें एक एम्प्टी लेयर बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो एक डिज़ाइन हमारा हो गया है। अब ये क्या है, ये ज़्यादा अच्छा नहीं लग रहा है तो इस शेप वन पर क्लिक करना है, कंट्रोल जे कर देना है। और जो नीचे वाला शेप है इसको थोड़ा सा हम कर देते हैं आगे, तो इसका कलर भी थोड़ा हम चेंज कर देंगे। कलर आप चलिए रेडी रखते हैं, रेड ज़्यादा सही रहता है। तो कलर हमने कर दिया चेंज। तो वीडियो भी अगर आपको अच्छा लग रहा हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और वीडियो को पूरा देंगे जिससे कि आपको पूरा समझ में आए। तो अब हम लेते हैं अपना सेकंड फ़ोटो। तो ये वाला फ़ोटो हम हटा देते हैं। अब जो सेकंड फ़ोटो है वो हम सेलेक्ट करेंगे ये वाला, कंट्रोल ए कंट्रोल एक्स, ये हो गया आपका कट। तो ये वाली लेयर हम हटा देते हैं। तो इधर अगर हम मैजिक टूल का यूज़ करके देखते हैं, अगर मैजिक टूल वर्क कर जाए, कंट्रोल शिफ्ट वी, लेकिन नहीं, मैजिक टूल ने इसमें वर्क नहीं करा है। मैजिक टूल सिर्फ 7.0 में ही वर्क करता है और कुछ और सॉफ्टवेयर है photoshop के वर्जन उसमें यूज़ करता है। तो हमें कुछ नहीं करना है, इस जो हमारी ये वाली लेयर है इसके ऊपर फ़ोटो को लेकर आना है। तो ये फ़ोटो हमारा ऊपर आ गया और वही पहले की तरह शॉर्टकट की जो है वो कंट्रोल ऑल्ट जी, तो ये फ़ोटो भी हमारा ये अंदर आ गया। कंट्रोल ई करते हैं तो ये फ़ोटो हो गया सिलेक्ट। अब है हमारे तीसरे फ़ोटो की बारी। तो तीसरे फ़ोटो को भी हम उठा के ले जाते हैं। कंट्रोल ए कंट्रोल एक्स भी कर सकते हैं, नॉर्मली आप उठा कर भी ले आ सकते हैं। तो ये जो डिज़ाइन है ये मैं सिंपल डिज़ाइन बना रहा हूँ। अगर जैसे आप नए हैं, आपको photoshop धीरे धीरे सीखना है तो ये कुछ शॉर्टकट कीज़ हैं जिसके थ्रू आप अच्छी डिज़ाइन बना सकते हैं। तो ये जो है मैंने इरेजर टूल सेलेक्ट करा है और ये फेदर थोड़ा लगाया मैंने, जिसके अकॉर्डिंग ये क्या है फ़ोटो में मिक्स हो जाएगा।
तो ये देखिए, इसको थोड़ा और छोटा करते हैं और साइड से भी थोड़ा सा हम कट कर देंगे। तो ब्रश टूल हमको सेलेक्ट करना है और जो फेदर है वो आप देख सकते हैं 129 मैंने साइज़ इसका कर रखा है, हार्डनेस 12 है। तो ये हमारा डिज़ाइन आ गया है। तो अभी भी इसमें प्रॉपर लुक नहीं आ रहा है, तो इसके लिए अब हम क्या करेंगे, जो साइड में थोड़ी डिज़ाइनिंग वगैरह होती है वो लेंगे। तो हमें जाना है गूगल पर और यहाँ आपको सर्च करना है कॉर्नर फ्लावर कॉर्नर पीएनजी। तो फ्लावर कॉर्नर पीएनजी, तो ये हमने सेलेक्ट कर लिया। अब ये फ्लावर कॉर्नर हैं जो हम कॉर्नर्स में लगा सकते हैं, तो कोई सा भी डिज़ाइन हम ले सकते हैं। तो मैं एज अ सैम्पल ये वाला ले लेता हूँ। Open image in new tab, इसको हमें सेव करने की ज़रूरत नहीं है, डायरेक्ट कॉपी करते हैं और यहाँ हमने कर दिया पेस्ट। थोड़ा जूम आउट करते हैं, कंट्रोल प्लस दबाने से ये जूम आउट हो गया। और इधर हम यूज़ करेंगे मैजिक टूल, तो जो टॉलरेंस है वो 100 करते हैं। तो अभी आप देख रहे हैं ये पूरा सेलेक्ट हो रहा है, कंट्रोल डी करके डी सेलेक्ट कर दिया, फिर एक बार दोबारा, तो ये दोबारा से पूरा सेलेक्ट हो रहा है। तो टॉलरेंस को थोड़ा हम कम करते हैं, फिर कंट्रोल डी। तो अब आप देख सकते हैं इसका जो बैकग्राउंड है वो हट गया है। इसको थोड़ा छोटा करते हैं और इसे ले जाते हैं टॉप पर। तो एक फ्लावर हम इधर लगाएंगे और इसको फिर कॉपी करेंगे। तो कॉपी के लिए कंट्रोल जे भी आप कर सकते हैं। सेकंड तरीका ये है कि आपको ऑल्ट बटन दबाए रखना है और माउस का जो लेफ्ट क्लिक है वो दबाना है। तो ऑल्ट बटन दबा के आप देख रहे हैं मेरे कर्सर पर डबल क्लिक बन रहा है, ये कॉपी का साइन होता है। तो मैं लेफ्ट क्लिक क्लिक कर देता हूँ इस पर, ये हो गया कॉपी। तो वीडियो अगर आपको अच्छा लग रहा हो तो इसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। बाकी का सब्लिमेशन से रिलेटेड हम वीडियो लेकर आते हैं, T shirt printing, cup printing का। अगर आपको कुछ भी जानना हो तो आप हमें डीएम कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में मेरा व्हाट्सअप नंबर है। टी शर्ट से रिगार्डिंग भी अगर आपको कुछ बल्क में टी शर्ट्स चाहिए या इंक्वायरी वगैरह चाहिए तो आप हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं। तो ये मग का डिज़ाइन हमारा हो गया है रेडी। अब जैसे ये एनिवर्सरी, अगर आपको mug design लिखना है, कुछ भी लिखना है, तो अब हम इस पर लिखते हैं happy anniversary, H A double P Y, happy marriage anniversary.
तो ये मैंने लिख दिया, लेकिन अभी ये इसलिए नहीं दिख रहा है क्योंकि नीचे की तरफ है, तो इसको हम ले जाएंगे ऊपर। तो ऊपर अब हम इसको ले आए। तो अभी ये सिंपल फ़ॉन्ट है, तो इधर हमें फ़ॉन्ट चेंज करना होगा। फ़ॉन्ट चेंज करने के लिए आप कुछ भी फ़ॉन्ट वगैरह देख सकते हैं, जैसे मैं अमेजिंग किड्स फ़ॉन्ट का नाम है, इसको करके देखते हैं। तो ये लुक अच्छा आ रहा है, लेकिन अभी कलर थोड़ा अलग करते हैं इसका। इसमें जो स्ट्रोक है वो हम लगाएंगे रेड। बाकी का photoshop से रिलेटेड अगर आपको और भी चीज़ें जाननी है तो आप मेरे को व्हाट्सएप कर सकते हैं या आप हमसे जुड़े रहिए, मैं सारी वीडियोस लेके आता हूँ। अगर आपको कोई टूल यूज़ करना नहीं आ रहा तो, तो भी आप हमसे कनेक्ट कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं, व्हाट्सअप कर सकते हैं। बाकी आप कमेंट भी कर सकते हैं, कमेंट पे भी मैं रिप्लाई करता हूँ। तो ये हमारा डिज़ाइन रेडी हो गया है। अब हमें करना है कंट्रोल शिफ्ट ई, ये डिज़ाइन हो गया पूरा सेलेक्ट। एक चीज़ मैं आपको और बता दूं, जब आप भी प्रिंट आउट वगैरह निकालते हैं तो आप क्या करें, ये करिए, जैसे मग का डिज़ाइन निकालना है तो जो कॉन्ट्रास्ट है वो थोड़ा सा बढ़ा दीजिए। तो इससे क्या होता है, जो शार्पनेस फोटो में आती है वो मग में ग्लोसीपन जो आता है वो काफ़ी अच्छा आता है। कंट्रोल एन करेंगे प्रिंट कमांड के लिए। अब मैं ये इस पर पहुंच रहा हूँ, ये नया पेज अपना ओपन हुआ ए फोर, इसको सिलेक्ट करके ए फोर पेज पर ले गए। तो इधर आपने जो साइज़ मैंने आपको बताया था टू ज़ीरो एट और टू ज़ीरो नाइन और नाइन्टी फोर एम एम। तो इस पेज को ए फोर पे पूरा सिलेक्ट कर लेते हैं। कंट्रोल पी करा, प्रिंट कमांड हो गया ये आपका। यहाँ पर आप अपना कोई भी सब्लिमेशन प्रिंटर है उसको चूज़ कर सकते हैं। प्रिंट सेटिंग में गए, मोर ऑप्शन में गए, यहाँ आपको मिरर इमेज पे टिक करना है क्योंकि मिरर प्रिंट निकालना होता है हमको। पेपर टाइप जो आप चूज़ करेंगे वो ऑप्शन मैट चूज़ करना है आपको, बाकी का ओके कर देना है। और एक चीज़ और मैं आपको बता दूं, जब आप प्रिंट निकाले तो स्केल टू फिट मीडिया आपको करना है, जिससे क्या चारों जो कॉर्नर है कोई भी इसका कटेगा नहीं और प्रिंट अच्छे तरीके से निकलेगा। तो हर बार स्केल टू फिट मीडिया, जब भी आप mug design निकालते हैं तो स्केल टू फिट मीडिया करना है। बाकी का साइज़ अगर आप छोटा लिखते हैं तो कोई ज़रूरत नहीं है स्केल टू फिट मीडिया के लिए, और आपको कर देना है प्रिंट। तो इससे क्या है, प्रिंट कमांड आपके उस पर पहुंच जाएगी कंप्यूटर पर। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। Thank you.